A very good morning to all of you. How are you all? I hope you all are fine and being well. So, today I am here with all of you sharing my views on a moral story. Today I will tell you a story. Do you want to listen to a story? Have you ever seen a lion? Have you ever seen? You have seen a lion? Very big. What is the king? What is the king? You have seen a small lion? Rat. It is a small lion. So, today I will tell you a story. A lion and a rat. A lion and a rat. ठीक है? तो लेट्स स्टार्ट. One, two, three, स्टार्ट. एक शेर थाता कतवाला, राजा था वो जंगल का, उसे देखके सब डरते थे, वो ना किसी से डरता था. ठका हुआ शिकार करके गर्मी भी थी भारी. लेटा नीचे पलफर में ही नींद आ गई यहरी. उचल खूद कर चूहा आया, चड़कर उस पर दोड़ा, नींद खुली गुसी में उसने जट चूहे को पकड़ा. गलती हो गई अंजाने में शमा करो तुम मुझको, जब तक जब तुम पर आये मुसीबत आऊंगा मैं मदद को. एक दिन एक शिकारी आया, शेर को जाल में डाला, गरजा राजा गरजन सुनकर चूहा दोड़ा आया, नन्हे नन्हे दातों से फिर जाल को उसने काटा. फिर वो दोनों फ्रेंड बन गए, मजे से अब वो रहते, किसी को तुम छोटा मज समझो, बात यही है कहते. दिड यू लाइक दिस स्टॉरी? क्या पता रहे हो वो स्टॉरी में कि एक शेर ताकत वाला था, और वो जंगल का राजा था, और वो शिकार करके बहुत ठक गया था, गर्मी में सोगया, फिर एक चूहा आया, उसको तंग करने लगा, फिर शेर गुसे में गरजा, और फिर चुहा बोला उसको सोरी सोरी मुझसे गल्ती हो गई अब नहीं करूंगा मैं ऐसे जब भी मुझे मोका मिलेगा मैं तुमारी हेल्प करने के लिए आओंगा फिर एक दिन शिकारी आया और उसने किसको पकड़ा शेर को पकड़ा और फिर कौन आया उसके help करने, वही चूहा, अपने दातों से काटके उसने जाल को तोड़ा और वो दोनों क्या बन गए, friend क्या बन गए, friend, दोनों share और चूहे क्या बन गए, friends ऐसे ही हमें किसी को छोटा नहीं समझना चाहिए, और किसी को तंग भी नहीं करना चाहिए, ठीक है, किसी को छोटा नहीं समझना, किसी को तंग नहीं करना, आपस में एक दूसरे की help करनी है, एक दूसरे की help करनी है, ठीक है so recite this story, learn this story, it is like a rhyme only I hope you like it so we will meet tomorrow, till then take care, be at home, stay safe bye everyone